दर्गा थाना पुलिस ने दर्गा शरीफ में मोबाल चोरी की वारदात करने वाले दो अभ्योक्तों को ग्रिफतार किया है मामले की जानकारी देते हुए दर्गा थाना प्रवारी हैमराज मुंडे ने बताया कि 6 महीने पहले दर्गा शरीफ में पहुंचे परिवादी ने शिकायद दी थी कि उनका मोबाल दर्गा परिसर से चोरी हो गया है इस मामले में तक्निकी रूप से मोबाल ट्रेसिंग करते हुए आरोपी सलीम को ग्रिफतार कर लिया गया जिससे पूस्ताच की गई तो उसने बताया है कि यह मोबाल उसने निजामुद्दीन को बेचा है इस मामले में दोनों को ग्रिफतार कर लिया गया है मोबाल बरामत कर लिया गया है आरोपियों से पूस्ताच की जा रही है वह कहां और कितनी चोरी की वार्दात कर चुके हैं बंबे निवाशी एक वक्तिने गरीव छे मेने पहले बना दर्गाह में मोबाल चोरीगी के समन्द में रिपोर्टर्ज गराई थी जिसके समन्द में तक्रिणी मादे मुझे तप्तीस की जाकर उस मोबाल का पता लगाया तो हरस्तोर निवाशी सलीम दोरा उसको प्यों में लेना पाया गया जिस पर सलीम को में मोबाल के गर्पतार किया गया उसने निवाशी लोगाशी खरीद ना पता है जिस पर निवाशी निवाशी लोगाशी खरीद ना पता है जिस पर निवाशी निवाशी लोगाशी लोगाशी खरीदना पता है जिस पर निवाशी लाकर